लब्यवेवस्ता अध्याय 24 पवित्र दीपको और रोटियों की विधी फिर यहवा ने मूसा से कहा इसराइलियं को यह आग्या दे कि मेरे पास उजियाला देने के लिए कूट के निकाला हुआ जलपाई का निर्मल तेल ले आना कि दीपक नित्य जलता रहे हरुण उसको मिलाव वाले तंबु में साक्षि पत्र के बीच वाले परदे से बाहर यहवा के सामने नित्य साँन्ज से भूर तक सजा कर रखे यह तुम्हारी पीधी-पीधी के लिए सदा की विधी थेरे। वह दिपकों के स्वच्छ दिवट पर यहवा के सामने नित्य सजाया करे। और तु मैदा लेकर बारह रोटिया पक्वाना। प्रत्तेक रोटि में एपा का दो दस्वा अंश मैदा हो। तब उनकी दो पांती करके एक-एक पांती में छे-छे रोटिया स्वच्छ मेज पर यहवा के सामने धरना। और एक-एक पांती पर चोखा लोबान रखना। फिर वह रोटि पर स्मरन दिलाने वाला वस्तु और यहवा के लिए हव्य हो। प्रतिविश्राम दिन को वह उसे नित्य यहवा के सन्मुख करम से रखा करे। यह सदा की वाचा की रिती इस्राइलियों की ओर से हुआ करे। और वह हारून और उसके पुत्रों की होंगी और वे उसको किसी पवित्र स्थान में खाए। क्योंकि वह यहवा के हव्यों में से सदा की विधी के अनुसार पवित्र वस्तु ठैरी है। यहां सुनकर लोग उसको मुसा के पास ले गए। उसकी माता का नाम शलोमित था जो दान के गोत्र के दिबरी की बेटी थी। उन्होंने उसको हवालात में बंद किया। जिससे यहवा की आग्या से इस बात पर विचार किया जाए। तब यहवा ने मुसा से कहा तुम लोग उस शाप देने वाले को छावनी से बाहर लिवा ले जाओ। और जिन्होंने वह निंदा सुनी हो वे सब अपने अपने हाथ उसके सिर्पर टेके। तब सारी मंडली के लोग उसको पत्थर वाहा करे। और तु इसराइलियों से कहा कि कोई क्यों नहों जो अपने परमिश् को शाप दे उसे अपने पाप का भार उठाना पड़ेगा। यहवा के नाम के निंदा करने वाला निष्चे मार डाला जाए। सारी मंडली के लोग निष्चे उसको पत्थर वाहा करे। चाहे देशी हो चाहे परदेशी। यदि कोई उस नाम के निंदा करे तो वह मार डा और जो कोई किसी घरेलू पशु को प्रान से मारे वह उसे भर दे अर्थात प्राणी की संती प्राणी दे यदि कोई किसी दुसरे को चोट पहुचाए तो जैसा उसने किया हो वैसा ही उसके साथ भी किया जाए अर्थात अंग भंग करने की संती अंग भंग किया जाए आख क संती आंख, दात की संती दात, जैसी चोट जिसने किसी को पहुचाई हो, वैसी ही उसको भी पहुचाई जाए, और पशु का मार डालने वाला उसको भर दे, परंतु मनुष का मार डालने वाला मार डाला जाए, तुम्हारा नियम एक ही हो, जैसा देशी के लिए, वैसा ही पर तब उन्होंने उस शाप देने वाले को छावनी के बाहर ले जाकर उसको पत्थर वहा किया और इस्राइलियों ने वैसा ही किया जैसा यहवा ने मूशा को आग्या दी थी